Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 14.6 का क्वेश्चन नंबर 5 करेंगे। Construct with ruler and compasses. Ruler का और कंपास का यूज करके ये वाले angles बनाने हैं आपको। Angles of the following measures 60 degree, 30, 90, 120, 45, 135। तो इस वीडियो में हम ए पार्ट करेंगे, 60 डिग्री का एंगल बनाएंगे कंपास से और रूलर की हेल्प से। चलिए शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले तो एक पॉइंट ले लेंगे जिस पॉइंट के ऊपर हमें वर्टेक्स बनाना होगा। ये ओ वर्टेक्स मैंने ले लिया, इसके ऊपर 60 डिग्री का एंगल बनाएंगे। तो यहां से एक रे बनाएंगे पहले, और लेट सपोज इसका नाम यहाँ ए रख देता हूं मैं। ये मैंने बेस लाइन बना ली जिस पे मुझे बनाना है एंगल। इसके बाद स्टेप्स आपको ध्यान से देखने हैं। आपको कंपास खोलना है एक कन्वीनियंट रेडियस का, प्रॉपर, बहुत ज़्यादा नहीं, बहुत थोड़ा भी नहीं होना चाहिए वरना क्वेश्चन कंजेस्टेड लगेगा। और ये जो नीडल है, इस नीडल को आपको इस वर्टेक्स के ऊपर रखना है और इस रे के ऊपर रखकर एक आर्क लगा देनी है ऐसे। ये आर्क लगा दी। अब जितना ये रेडियस है ना, इसको हिले नहीं देना है, जितना ये कंपास खुला हुआ है इसको इस पॉइंट के ऊपर रखना है जहां ये, जहां इस आर्क ने इस आर्म को काटा है, इस पॉइंट के ऊपर, और यहां पे एक ऐसे आर्क लगा देनी है। ये पहली आर्क, इनका कुछ नाम रख लेते हैं। मान लिया इस पॉइंट का नाम P, और ये जो पहली आर्क यहाँ पे लगी है इस पॉइंट का नाम Q। अब ये जो पहली आर्क होती है ना, ये आपका वर्टेक्स से 60 डिग्री का एंगल बना देती है। बस इसको जोड़ देंगे, 60 डिग्री का एंगल तैयार। बिल्कुल इसके ऊपर से लाइन जानी चाहिए, पॉइंट टू पॉइंट। ये चली गई। इसको मैं आगे तक थोड़ा बढ़ा देता हूँ, यहाँ पे पॉइंट बी लिख देता हूँ। तो बी ओ ए, ये 60 डिग्री का एंगल बन गया। तो angle B O A is equal to 60 degree. इतना सिंपल होता है 60 डिग्री का एंगल बनना। ध्यान देने की बात यह है कि ये जो दो आर्क्स लगाई है ना, स्टार्टिंग वाली और ये जो पहला जो कट लगाया है यहाँ पे नीडल रख के, ये कंपास मेजर सेम होता है, ये हिलना नहीं चाहिए। स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन देख लेते हैं। ड्रॉ अ रे ओ ए, एक रे बनाइए O A. Taking O A as centre, convenient radius, mark an arc which intersects O A at P. O को सेंटर मानिए और एक प्रॉपर रेडियस ले लीजिए, ओ को सेंटर मान के और एक आर्क लगाइए। ये आर्क आपकी ओ ए को पी पॉइंट पे काटेगी। Taking P as centre and same radius, cut previous arc at Q. इस बार आपको पी को सेंटर ले लेना है, यानी यहाँ पे नीडल लगानी है और जो रेडियस है वो सेम होना चाहिए जो बड़ी आर्क के लिए था।
यहाँ पे नीडल रख के और इस पहली वाली आर्क को यहाँ काट देना है और इसका नाम रख देना है Q। Join O Q, O Q को ज्वाइन कर दीजिए। Thus B O A is required angle of 60 degree. यहाँ पे आप कोई पॉइंट भी लिख दीजिए तो बी ओ ए जो है ये 60 डिग्री का एंगल बन जाएगा। क्वेश्चन खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय।